ये देखिए, ये कितना अच्छा लग रहा है khatta Meetha Achar. ये देखने में जितना अच्छा लग रहा है, खाने में उससे कहीं ज़्यादा टेस्टी है। Welcome back to my channel Amita kitchen. Friends, आज हम बनाएंगे गाजर गोभी और शलजम का खट्टा मीठा अचार। ये बहुत ही टेस्टी होता है। इस समय गाजर गोभी और शलजम का सीज़न है, ये बाज़ार में आसानी से मिल जाता है, तो आप इसे एक बार ज़रूर बना के ट्राई करें। तो चलिए बनाते हैं गाजर गोभी और शलजम का खट्टा मीठा चटपटा अचार।
गाजर गोभी और शलजम का खट्टा मीठा अचार बनाने के लिए हमने एक गोभी लिया है। इसके हम छोटे छोटे पीस कर लेंगे और आधा किलो हमने गाजर लिया है और आधा किलो शलजम लिया है।
गाजर को हम छील लेंगे और इसके हम छोटे छोटे पीस कर लेंगे। इसे आप छोटा बड़ा जैसा पीस चाहे बना सकते हैं। आप इसे लंबा या गोल जैसे चाहे काट सकते हैं। इसी तरह से हम शलजम को भी छील लेंगे और उसके भी हम छोटे छोटे पीस कर लेंगे। गोभी के हम डंठल हटा देंगे और इसे भी हम छोटे छोटे पीस में काट लेंगे। एक भगोने में गर्म पानी में आधा चम्मच नमक डालेंगे और इसमें हम सारी सब्जियों को डालकर इसे धो लेंगे। इसे हम अच्छे से दो तीन बार धो लेंगे जिससे इसके सारे बैक्टीरिया निकल जाएं, क्योंकि हरी सब्जियों में बैक्टीरिया रहता है और इसके सारे नमक भी निकल जाएं। तो इसे हम दो तीन बार अच्छे से धो लेते हैं। सारी सब्जियों को हमने अच्छे से धोकर इसका नमक साफ़ कर लिया है। अब इसे हम चार पाँच घंटे के लिए तेज़ धूप में डाल देंगे जिससे इसके पानी अच्छे से सूख जाए। इसमें ज़रा भी मॉइस्चर नहीं रहना चाहिए। इसे हमें अच्छे से सुखाना है। अगर तेज़ धूप हो तो एक दिन धूप में डाल दें, अगर कम धूप हो तो दो दिन इसे सुखा लें, लेकिन इसे अच्छे से सुखाना है जिससे इसमें ज़रा भी पानी ना रहने पाए, क्योंकि हरी सब्जियों में थोड़ा बहुत पानी रह जाता है। अब इसे हम किसी कपड़े पे फैला देंगे तो ये अच्छे से सूख जाएगा। अगर धूप नहीं है तो इसे पंखे के नीचे भी सुखा सकते हैं। एक पैन में हम एक चम्मच सौंफ डालेंगे। ये हमने दो छोटा चम्मच लिया है और डेढ़ छोटा चम्मच हम जीरा डालेंगे। एक छोटा चम्मच मेथी डालेंगे। मेथी हमें कम ही डालना है क्योंकि मेथी ज़्यादा डालने से मसाले कड़वे हो जाते हैं। तो हमने दो छोटा चम्मच सौंफ, डेढ़ चम्मच जीरा और एक छोटा चम्मच मेथी लिया है। अब इसे हम लो फ्लेम पे दो तीन मिनट भून लेंगे। आप इसे कच्चा भी डाल सकते हैं, लेकिन मसाले भून के डालने से अचार का टेस्ट अच्छा हो जाता है। ये चट-चट कर रहा है। अब हम गैस बंद कर देंगे।
और इसमें हम डेढ़ चम्मच पीली सरसों डालेंगे। सरसों को हमें भूनना नहीं है, बस गरम करना है, क्योंकि सरसों भून के डालने से अचार कड़वा हो जाता है। अब इसे हम ठंडा करके पीसकर इसका दरदरा पाउडर बना लेंगे। गाजर, गोभी और शलजम को हमने पूरे एक दिन धूप में डालकर अच्छे से सुखा लिया है। इसके सारे पानी सूख गए हैं। अब इसमें ज़रा भी पानी नहीं है। अब हम इसके मसाले देख लेते हैं। ये हमने एक इंच अदरक का टुकड़ा लिया है, दो टुकड़े, और आठ दस कलियाँ लहसुन का लिया है। इसे हम पीस के इसका पेस्ट बना लेंगे। लहसुन और अदरक डालने से अचार बहुत ही टेस्टी होता है। आप इसे स्किप भी कर सकते हैं अगर नहीं डालना चाहते हैं तो। और ये जो मसाले हमने भूना था उसे पीस कर उसका दरदरा पाउडर बना लिया है। ये हमने एक चम्मच लाल मिर्च पाउडर लिया है और एक चम्मच कश्मीरी मिर्च पाउडर लिया है। ये सिर्फ कलर के लिए है, आप इसे स्किप भी कर सकते हैं। आधा चम्मच काला नमक लिया है और एक चम्मच हमने सादा नमक लिया है। नमक आप अपने टेस्ट अनुसार कम ज़्यादा कर सकते हैं। हमने हींग लिया है, इसे हम वन फोर्थ चम्मच डालेंगे। एक छोटा चम्मच हम गरम मसाला डालेंगे। चार बड़े चम्मच हमने सरसों का तेल लिया है। कोई भी अचार सरसों के तेल में अच्छा होता है। ये हमने डेढ़ कप के करीब गुड़ लिया है। इसे हमने तोड़कर इसके छोटे छोटे पीस कर लिए हैं इस तरह से। और इसमें हम डालेंगे दो नींबू का रस। नींबू को हम काट कर उसका रस हम गुड़ में डाल देंगे तो गुड़ हमारा अच्छे से गल जाएगा। इसे हम रस डाल देंगे। इसी समय आप इसमें दो बड़ा चम्मच सिरका भी डाल सकते हैं, लेकिन बहुत सारे लोगों ने कमेंट किया है कि बिना सिरका का बनाइए, तो हम बिना सिरका का बना रहे हैं। तो हम सिरके की जगह पर इसमें दो नींबू का रस डालेंगे तो अचार चटपटा बनेगा। हमने दोनों नींबू का रस इसमें डाल दिया है। अब इसे हम थोड़ा सा मिक्स कर देंगे तो गुड़ हमारा अच्छे से गल जाएगा। अब हम गैस पे कढ़ाई रखेंगे और इसमें हम सरसों का तेल डालेंगे। हम इसे सरसों के तेल में बना रहे हैं। अगर आप सरसों का तेल नहीं डालना चाहते हैं तो कोई भी कुकिंग ऑयल में बना सकते हैं। इसमें हम वन फोर चम्मच हींग डालेंगे और इसमें लहसुन अदरक का पेस्ट डालेंगे। गैस को हमने मीडियम फ्लेम पे किया है।
इसे हम एक दो मिनट भून लेंगे।
लहसुन और अदरक डालने से अचार बहुत ही टेस्टी होता है। अगर आप लहसुन नहीं खाते हैं तो इसे स्किप भी कर सकते हैं, लेकिन कोई भी अचार लहसुन डाल देने से बहुत टेस्टी हो जाता है। इसे हमने एक मिनट भून लिया है। अब इसी में हम मसाले डालेंगे जो हमने भून के पीस के रखा है, और इसे भी हम एक मिनट भून लेंगे।
सादा नमक और काला नमक डालेंगे। नमक आप अपने टेस्ट अनुसार कम ज़्यादा कर सकते हैं। लाल मिर्च और कश्मीरी मिर्च पाउडर डालेंगे। मिर्च तेल में डालने से अचार का कलर अच्छा आता है। गरम मसाला डालेंगे और सारे मसाले को हम एक मिनट भून लेंगे। इसे हमने एक मिनट भून लिया है। अब इसी में हम गुड़ डालेंगे, जो हमने भिगा के नींबू के रस में रखा है, और इसे हम दो तीन मिनट पका लेंगे। अगर आप इसमें सिरका डालते हैं तो भी अचार बहुत अच्छा बनेगा, और अगर आप सिरका नहीं डालना चाहते हैं तो नींबू के रस से भी अचार बहुत टेस्टी बनता है। तो आज हम नींबू का रस डाल के बना रहे हैं। सारे मसालों को हमने दो तीन मिनट पका लिया है। अब इसमें हम गाजर, गोभी और शलजम डालेंगे, जो हमने सुखा के रखा है, और इसे हम अच्छे से मिक्स करेंगे। ये हमने कच्चा ही डाला है, तो इसे हमें तीन चार मिनट तक पका लेना है। गैस को हमें लो फ्लेम पे ही रखना है।
अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और घंटी को ज़रूर दबा दीजिएगा, जिससे हमारे सारे वीडियो आप तक आसानी से पहुंच सके। और अगर सब्सक्राइब किया है तो thank you. अब सब्जियां पानी छोड़ रही हैं। अब इसे हम चार पाँच मिनट इसी तरह से पका लेंगे, तो जिससे सब्जियां भी अच्छे से पक जाएंगी और इसका पानी भी सूख जाएगा। क्योंकि अगर अचार में पानी रहता है तो अचार जल्दी ख़राब होने का डर रहता है। तो इसे हमें अच्छे से सुखा लेना है। इसे हमें खुला ही पकाना है। इसे हमने पाँच मिनट तक पका लिया है। अब सब्ज़ी हमारी अच्छे से गल गई हैं और ये सूख भी गया है। अगर आप ग्रेवी रखना चाहते हैं तो इसे इसी तरह से छोड़ दें,
और अगर अचार को ज़्यादा दिन तक स्टोर करके रखना चाहते हैं तो इसे ग्रेवी अच्छे से सुखा लें, तो ये अचार काफ़ी दिन तक चलेगा, ये ख़राब नहीं।
तो इसे हम एक मिनट तक और पका लेते हैं, तो ये थोड़ा सूख जाए। इसमें थोड़ा थोड़ा ग्रेवी रहता है तो ये खाने में अच्छा लगता है। अभी हमारा हो गया है। अब हम गैस बंद कर देंगे और इसे हम निकाल लेंगे।
ये हमारा गाजर गोभी और शलजम का खट्टा मीठा अचार बनके तैयार हो गया है। ये बहुत ही टेस्टी और बहुत ही चटपटा बना है। आप इसे एक बार ज़रूर बना के ट्राई करें। इसे बनाने के बाद आप तुरंत से ही खा सकते हैं, या फिर इसे एक दो दिन धूप में रख दें, उसके बाद खाएं तो और ही टेस्टी लगेगा। आप इसे किसी एयर टाइट कंटेनर में डाल के रख दें तो इसे दो से तीन महीने तक आसानी से खा सकते हैं। आप इसे बनाएं, खाएं और कमेंट करके बताएं कैसा लगा इसका टेस्ट आपको। लेकिन दो सेकंड मुझे देकर हमारे वीडियो को लाइक और हमारे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर दें। हमारा वीडियो देखने के लिए thank you.